सो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं personal finance के बारे में। आपको बहुत सारे लोग कहते होंगे यार लाइफ में फ्रीडम चाहिए, लाइफ में आपको कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे personal आप ग्रो करें, लाइफ में हमें अपने फैमिली को बहुत ध्यान देना चाहिए, हमें अपने बच्चों का केयर करना चाहिए, हमें अपने पेरेंट्स का केयर करना चाहिए, हो सके तो सोसाइटी के लिए भी कुछ करना चाहिए। ऐसे कहने वाले आपके सामने बहुत होंगे। क्या आपको पता है, अगर आप personal खुश रहना चाहते हैं, फ्रीडम लेना चाहते हैं, अपनी फैमिली के लिए काफ़ी कुछ करना चाहते हैं, अपने बच्चों के लिए करना चाहते हैं, अपने पेरेंट के लिए करना चाहते हैं, स्पाउस के लिए करना चाहते हैं, तो सब में जो कोर इंग्रेडिएंट है वो है Finance. मैं ये नहीं कहता कभी भी कि Finance ही सब कुछ है, बट यस, Finance बहुत कुछ है। Finance आपको फ्रीडम देता है, Finance आपको टेंशन फ्री करता है, रिलैक्स करता है, एक फ्लेक्सिबिलिटी देता है, एक लिक्विडिटी देता है कि आप कुछ प्लान कर सकें, एग्जीक्यूट कर सकें, जब मन करे रिलैक्स भी हो सकें। जॉब में है और कुछ क्रिएटिविटी करना चाहते हैं तो रिजाइन दे के कर सकते हैं, छुट्टी ले लीजिए, डर नहीं है निकालेगा निकालेगा, कहीं घूमने जा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी Financial Planning अच्छी नहीं है तो कितना भी पैसा आपके पास हो वो सब आपका बेकार हो सकता है, ड्रेन हो सकता है, चला जा सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Financial Planning. आखिरी तक रहिएगा, चैनल अच्छा लगे, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, वीडियो लाइक करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, because इस वीडियो, इस पूरे चैनल पे मैं finance, stock, corporate, you know, managerial skill, corporate behaviour, entrepreneurship, इन सब पे बात करूंगा। Social and of course current event पे भी बात करने वाला हूं। इस चैनल को आपका अपना चैनल बनाना चाहता हूं मैं और आपको इसका फीडबैक देते रहना चाहता हूं। तो मैं चाहूंगा कि आप कंप्लीट फीडबैक दें मुझे और इस चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठा सकें। तो चलिए इस वीडियो में बात करने वाले हैं एलिमेंट्स ऑफ Financial Planning. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। अब Financial Planning के एलिमेंट्स क्या-क्या हैं? यार एलिमेंट्स में वो सारे पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि डेफिनेशन कि ये है क्या, what is Financial Planning, ये है क्या, किस किस चीज को इसके अंदर हम रखेंगे। सेकेंड पॉइंट में डिस्कस करने वाला हूं क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व हैं इन Financial Planning में, क्या-क्या हम छोटी-छोटी बातें, स्टेप, उसके अंदर का स्टेप डिस्कस करने वाले हैं आज वीडियो में। फेजेस, कितने फेज क्या ये प्लानिंग हो सकता है, और आखिरी में इसको कंक्लूड कर, कंक्लूड किया जाएगा कि Financial Planning है कैसे। तो अगर हम अब आगे बढ़े और बोलें कि Financial Planning की डेफिनेशन क्या होती है, है क्या ये, तो मैं इसको सिंपली एक बात बोलूंगा जो आप सब जानते भी हो, ऐसा कुछ नहीं नया बोलने वाला हूं, कि comprehensive evaluation of your financial goal, your current situation, your future prospect planning And your risk appetite, आप कितना रिस्क ले सकते हैं और करंट सिचुएशन क्या है, आप फ्यूचर का एम क्या है, गोल क्या है, इन सबको ध्यान में रखते हुए अगर हम कुछ प्लान करते हैं, अगर हम कुछ you know इस दिशा में डायरेक्शन में काम करते हैं तो उसे ही हम Financial Planning कहते हैं। ये हमारा Financial Planning हो गया। अब यार Financial Planning तो हमने जान लिया है क्या, अब करें कैसे, क्या क्या स्टेप्स हैं इसमें। आप नौकरी शुदा हो सकते हो, आप हो सकते हो हाउस वाइफ हो, आप हो सकते हो पेंशनर हो, हो सकते हैं आप गवर्नमेंट जॉब में हैं जहाँ पे फिक्स इनकम है। प्राइवेट जॉब में तो एक ठीक है, एक बंदा you know अगर उसको ग्रोथ चाहिए तो कंपनी बदल सकता है, अपने स्किल को एनहेंस कर सकता है, परफॉर्मर बन सकता है, तो वो अपना ग्रो कर सकता है। बट गवर्नमेंट जॉब में क्या है कि आप कितना भी परफॉर्मर हो, एक लिमिट के बाद ही आप ग्रो करते हो। तो ऐसे केसेस में क्या प्लान किया जाए जिससे हम फ्रीडम ले सकें, फाइनेंशियल फ्रीडम ले सकें, इन सारी बातों को हम लोग देखते हैं क्या क्या स्टेप इन्वॉल्व है। तो सबसे पहला स्टेप जो होना चाहिए you know कुछ प्लानिंग के लिए, कुछ अगर आप चाहते हैं उसके लिए गोल तो बनाइए ना। तो पहला स्टेप मैंने रखा है गोल, कि फाइनेंशियल गोल आपका क्या है। अब गोल में यार कुछ भी हो सकता है। आप सोच सकते हो कि यार हमें गाड़ी खरीदनी है, हमें घर खरीदना है, हमें अपना जो you know बच्चों की स्कूलिंग को के साथ साथ उनको ट्यूशन दिलवाना है, उनको कोचिंग दिलवाना है, या हमें एक बार साल में फॉरेन का टूर करना है। तो ये सारी प्लानिंग आपकी फाइनेंशियल गोल्स में हो सकती है। गोल आपने डिसाइड किया, अब अचीव करने का प्लान करते हैं। अचीव करने का प्लान हमेशा आता है बजटिंग से, budget and cash flow planning, कि आपका बजट क्या है और आपकी कैश फ्लो प्लानिंग क्या है। बजट में अक्सर आके हम परेशान हो जाते हैं अगर हमारे पास फिक्स इनकम होता है। याद रखना यार, एक मैं सबको एक सजेस्ट करूंगा कि आप अगर, अगर क्या 99% लोग अपने बजट को लिखते नहीं है। मैं कितना ही बताऊं, कितने भी यूट्यूब पे लोग मैसेज करें, आपको बताएं, वीडियो बनाएं, लेकिन फिर भी आप लिखते नहीं हो। अगर आप दिन भर में 5 मिनट का समय निकालो और अपने रोज के एक्सपेंडिचर्स को लिखो, और ये, ये ऐसी चीज़ है जो लाइफ में शायद you know आपके बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, वो है आपका Finance, और उसी को आप कभी मैनेज नहीं करते। देखो यार, it's never too early too late. Finance के मामले में to create financial planning it's never too early too late. कभी भी ना तो जल्दी होता है ना लेट हुआ है। तो आज से अगर वीडियो देखने के बाद से ही आप शुरू करते हैं तो भी आपका काफी हेल्प करेगा। अब यार budgeting and cash flow planning क्या होती है, ये बड़ा सिंपल सा टर्म है, इसको हम कॉम्प्लिकेट नहीं करते हैं। बजटिंग का मतलब जो आपके पास इनफ्लो आ रहा हर महीने, उसमें आप, आपका उसमें से खर्चा कितना होता है, इसी का हिसाब किताब।
अब आपके पास मान लो आ रहा है सौ रुपया, खर्चा हो जा रहा है डेढ़ सौ रुपया, एक सौ दस रुपये, तो नेचुरली कैश फ्लो तो माइनस में है ना आपका। तो आप कैसे आगे जाके अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव कर पाओगे? इनफैक्ट आखिरी टाइम में डेट में रहोगे आप, और फिर एक विशेष सर्कल बन सकता है अगर आपका फाइनेंस नहीं बढ़ा तो। तो हमेशा कोशिश करके एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जनरेट करिए, एक ऐसी प्लानिंग जनरेट करिए जहां से आपका कुछ साल बाद, हो सकता है एक साल बाद, हो सकता है दो साल बाद, हो सकता है दस साल बाद, आपको छोटा छोटा अमाउंट एक, एक जनरेशन होना लगे, एक आपका सेकेंडरी इनकम जनरेट होना लगे। तो कैश फ्लो से ये आपको पता चलेगा कि आप इसमें से कितना पैसा बचा सकते हैं। इनफैक्ट एटलीस्ट ये तो पता चल जाएगा कि कहाँ पे आप ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं, कहाँ से कट किया जा सकता है, कहाँ पे जो खर्चा है वो उतना प्रोडक्टिव नहीं है, कौन सा खर्चा प्रोडक्टिव है। कुछ खर्चे आप बचा नहीं सकते, जो नीड की चीज़ें हैं वो नहीं बचा सकते। कई कई बार you know कुछ कुछ लोग बहुत स्मार्टली प्लान करते हैं, कुछ छोटे छोटे चीज़ों में छोटे छोटे बचत करके अपने बजट को बनाते हैं। आपको पता है, अगर हम बात करें इंडिया में, तो इतने शानदार, इतने शानदार बी स्कूल वाले मैंने मैनेजमेंट गुरुज प्लानिंग करते हैं कि आपसे पैसे खर्चे कैसे कराएं। मैंने अभी एक दिन टीवी में ऐड देखा कि एक तारीख से सात तारीख तक ग्रॉसरी खरीदने पे आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया जा रहा है, डिस्काउंट दिया जा रहा है। पर्पस क्या है? एक से सात तारीख के बीच में सबकी सैलरी मिलती है, तो उस टाइम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा निकलवा लो। आप कहीं भी शॉपिंग करके जाओ, करने जाओ, आपसे सबसे पहले मोबाइल लिया जाता है। मोबाइल पर रोज आपको एस एम एस दिए भेजे जाते हैं, व्हाट्सएप मैसेज किया जाता है। अभी मैं कुछ दिन पहले एक जेम के शॉप पे गया, एक जहाँ पे स्टोन एंड जेम्स मिलते हैं, तो वहाँ पे मैंने नंबर दिया, अब मेरे पास रोज आ जाता है कोई, कोई एक स्टोन के बारे में इंफॉर्मेशन, कभी दूसरे स्टोन के बारे में इंफॉर्मेशन। और ये आपको कई बार प्रॉम्प्ट करती हैं, कई कई बार आपको you know influence करती हैं, जिससे आप शॉपिंग कर लो। लिंक आ जाएगा कि लिंक करके आप खरीद लो। तो शॉपिंग करना, <laughs> खरीदना आज की डेट में सबसे आसान इवेंट हो गया है। और सारे लोग, सारे स्मार्ट लोग, you know India के टॉप ब्रेन्स आपसे पैसे निकलवाने के लिए हर वक्त काम कर रहे हैं, उन्हें पैसे दिए जा रहे हैं। अब आपका ये स्मार्टनेस होना चाहिए कैसे आप अपने पैसे बचाएं और कैसे कोई भी बाई, कोई भी परचेज आप स्मार्टली करें। तो ये हमेशा budgeting and cash flow planning में होगा। अब बेसिकली आपको इस टाइम ना, आपको ये भी प्लान करना चाहिए कि आपका नेटवर्थ क्या है। नेटवर्थ क्या है मतलब आपके पास एसेट्स क्या है, आपके पास लाइबिलिटीज क्या है। एसेट्स यानी जो आप ओन करते हैं, एसेट्स ये यानी जो आप ओन करते हैं, इसे वीडियो बनाया था मैंने। और लाइबिलिटी जो ओ करते हैं, ओ डब्ल्यू ई, यानी जिसके लिए आप जो, जो आप रेडी हैं, जिसके लिए जो आपको देना है। तो जब भी कैश फ्लो प्लानिंग करें, अपनी अपनी you know budgeting करें, तो अपनी लाइबिलिटी को ध्यान रखें कि आपके पास लाइबिलिटी कितनी है, और जो एसेट्स है वो आपके बुरे वक्त में काम आ सकता है, आपको कॉन्फिडेंस दे सकता है। तो इस बजटिंग एंड कैश फ्लो में आपको नेटवर्थ भी अपना देखना है।
इसके बाद तीसरा पॉइंट आता है डेट मैनेजमेंट प्लान। देखो यार, अगर आपके पास कर्जा है किसी चीज़ का, अगर आपके पास कर्जा है किसी चीज़ का, या कोई चीज़ आपको देना है, मान लो क्रेडिट कार्ड का बिल देना है, ईएमआई देना है, तो आप उसको नहीं ख़त्म कर सकते, आपको देना ही देना है। अब उसको कैसे मिनिमाइज किया जाए, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, आप ज़रूर देखना कि एक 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 ईएमआई ज़्यादा देने के बाद अगर आप एक ईएमआई भी साल भर में बढ़ा देते हो तो आपका जो you know date है वो काफ़ी सिग्निफिकेंटली डाउन हो जाता है, कम हो जाता है और बहुत जल्दी आप पे कर सकते हैं। तो आप अपने डेट को प्लान करिए कैसे मैनेज करना है आपको, क्योंकि अगर डेट मैनेज हो गया, आप डेट फ्री हो गए, तो आप हर चीज़ बेटर तरीके से प्लान कर सकते हैं और आपको एक फाइनेंशियल बर्डन भी फील नहीं होगा। तो budget and cash flow planning के इमीडिएटली बाद या उसी पॉइंट के साथ आप इसको डेट मैनेजमेंट को रख लो। अब अगला पॉइंट आता है जो मैं फोर्थ पॉइंट बोलता हूं कि हमारे पास एक रिटायरमेंट प्लान होना चाहिए। अब देखो, रिटायरमेंट प्लान को कई लोग बहुत इंपॉर्टेंट नहीं मानते, मैं इस पर डिस्कस करना चाहूँगा। कई बार हम सोचते हैं कि हम बच्चे को इतना अच्छा खासा पढ़ा लिखा दें कि बच्चा अगर मेरा सेटल हो गया, बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो गया, अच्छा इंसान बन गया, अच्छा you know उसका फ्यूचर बन गया, उसकी अर्निंग कैपेबिलिटी हम बढ़ाने की कोशिश करते हैं थ्रू गुड एजुकेशन, उनको अच्छी शिक्षा देके, तो फिर हम सोचते हैं कि फिर हम लोग अपनी लाइफ में तो जितना इतना मेरे पास है उससे हमारा काम चल जाएगा, और थोड़ा बहुत हमारे मन में रहता है बच्चे को अच्छा करेंगे तो वहाँ से भी अगर कुछ दिक्कत होगा तो बच्चा भी हमारा संभाल लेगा। लेकिन मेरा मानना है कि आपको इन सब के बाद, ठीक है ये अच्छी बात है, हमारे इंडिया में ऐसा हम प्लान करते हैं, मानते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि रिटायरमेंट प्लान डायरेक्ट इनडायरेक्ट जरूर थोड़ा बहुत प्लान आपके दिमाग में होना चाहिए। ये ऐसा सब्जेक्ट है, ऐसा टॉपिक है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। उसके बाद रिटायरमेंट प्लान के बाद जो पांचवा पॉइंट मैं रखता हूं और उसे मैं रखता हूं इमरजेंसी फंड। इमरजेंसी फंड की कितनी नीड होती है आप सबने अपनी लाइफ में कभी ना कभी जरूर फेस किया होगा। अगर नहीं फेस किया होगा तो कोविड में देखा होगा आपने। इमरजेंसी फंड हर किसी के लाइफ में कभी ना कभी उसकी ज़रूरत पड़ती है, और अगर हमारे पास होता है तो हमें इतना सुकून देता है, इतना रिलैक्स करता है कि मैं आपको बता नहीं सकता। तो मैं सबसे बोलूँगा कि इमरजेंसी फंड थोड़ा हो लेकिन हो, आइडियली कम से कम आपके सैलरी का, आपके मंथ इनकम का, मंथली इनकम का सिक्स टाइम्स तो होना ही चाहिए। ये ऐसी जगह रखो और भूल जाओ जो आपके काम आए। कुछ नहीं कर सकते तो इतने पैसे का gold ले लो और रख दो, इंटरेस्ट भी मिलता रहेगा, मतलब उसको ग्रो भी करता रहेगा और आपके पास लिक्विड भी रहेगा लगभग लगभग। तो इमरजेंसी प्लान आपको करना बहुत जरूरी है। उसके बाद सिक्स पॉइंट है, सिक्स पॉइंट है इंश्योरेंस कवरेज। आपके फाइनेंशियल प्लानिंग का एक बहुत ही की एलिमेंट है इंश्योरेंस प्लानिंग।
इंश्योरेंस प्लानिंग में अक्सर लोग गलती करके यूलिप ले लेते हैं, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस। यार एक बात बताओ, इंश्योरेंस का मतलब ही होता है अनफोर्सीन कंडीशन में काम आए वो पैसा आपके परिवार को, अगर आपके साथ कुछ हो जाए खुदा ना खास्ता तो आपके परिवार को वो काम आए। अब एक बात बताओ, कई बार लोग सोचते हैं कि यार अगर मेरे को कुछ नहीं हुआ तो मेरा तो पैसा वेस्ट हो गया, अगर हमने टर्म ले लिया, यूलिप में है कम से कम कुछ तो मिलेगा, ग्रो तो करेगा हमारा पैसा, मिलेगा तो हमारा पैसा। और यही लोग अपनी गाड़ी को इंश्योर कराने के लिए पैसे देते हैं, क्योंकि वहाँ मजबूरी है, चलो मान लिया मजबूरी ना होती तो वहाँ भी नहीं देते। लेकिन यार याद रखो, अगर आप यूलिप लेते हो तो उसमें काफ़ी परसेंट एलोकेशन पहले तो वो कमीशन में चला जाता है, कम पार्ट एलोकेट होता है, रिटर्न कम मिलता है, और खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो आपके फैमिली को बहुत कम उसका टोटल सम इंश्योर्ड मिलता है। Whereas in term insurance it is very very high. और टर्म इंश्योरेंस में अगर आप बच गए तो खुश हो जाओ और ज़्यादा, यार आप बच गए हो, वो जो पैसा आपने दिया उससे कहीं ज़्यादा कीमती आप हैं, तो आप बच गए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपकी फैमिली तो इंश्योर रही। तो ये जो इंश्योरेंस की प्लानिंग है, कवरेज है, इसका अलग से वीडियो भी बनाया बनाया मैंने, इसको आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। अब आ जाते हैं ई स्टेट प्लान, यानी आपकी लाइफ में आप नेचुरली कम सैलरी लेते हो, ज़्यादा सैलरी लेते हो, माइक्रो प्लानिंग, उसका एक वीडियो लाने वाला हूँ कि आप कम सैलरी में कैसे माइक्रो प्लानिंग करें, माइक्रो बजटिंग फैमिली का, घर का, उसके लिए वीडियो लाने वाला हूँ। तो ई स्टेट प्लान का मतलब होता है, कई लोग आपको बोलते होंगे यार रेंटल हाउस रहना ज़्यादा ठीक, में रहना ज़्यादा ठीक है, क्योंकि दो ढाई परसेंट का यू नो रेंटल यील्ड होता है। इसका मतलब समझा दूँ जो नए लोग हैं, रेंटल यील्ड का मतलब क्या हुआ कि एक करोड़ का आपने मकान लिया और पता चल रहा है कि एक करोड़ में से आपने बीस तीस लाख तो शुरू में अपने खर्च कर दिए और बाकी सत्तर अस्सी लाख का आपने लोन ले लिया, उस पर साठ सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार का ई एम आई दे रहे हो आप, और जबकि बीस तीस लाख आपने वैसे भी अपने पैसे ब्लॉक कर दिए, और घर में इतना ज़्यादा ग्रो होगा नहीं कि हर साल बीस परसेंट पंद्रह परसेंट बढ़े, छः सात आठ दस परसेंट का ग्रो होता है घर, मतलब एक रियल इस्टेट, उससे बढ़िया वो पैसा आप बैंक में रखते या कहीं और इन्वेस्ट कर देते और आप वही मकान बीस हज़ार रुपये के किराए में ले लेते। अब कहाँ बीस हज़ार यानी साल का दो लाख बीस हज़ार, कहाँ हमने बीस तीस लाख ब्लॉक कर दिया। तो ये आपको लॉजिक लोग देंगे। मेरा मानना है कि यार तीस पैंतीस चालीस साल तक आते आते एक घर तो होना चाहिए। देखो यार हम इंडियन हैं, एक घर होना चाहिए, इसके बाद ज़्यादा ना करो। हाँ, उस घर को लेते टाइम आप सारे पैरामीटर को कंसीडर कर लो, इसका ग्रोथ प्लान, इसका यील्ड क्या हो सकता है, क्या ये ग्रो करेगा, लैंड की कीमत वहाँ पे क्या है, ये सब आप प्लान कर सकते हो। बट यार इस्टेट प्लानिंग में ये होना चाहिए। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हो तो काफ़ी सोच समझ के Investment करना, क्योंकि इसमें बहुत सारे मिथ हैं, बहुत सारे ट्रेडिशनल फैमिलीज आपको गाइड कुछ और करेंगी, एक्चुअल में कुछ और होगा। तो सबके साथ सबके लिए मैं बताना चाहूँगा कि प्लानिंग आपकी बहुत डिटेल में होनी चाहिए। कंक्लूजन यही आया कि पूरे Finance को जब तक आप प्लान नहीं करेंगे, जब तक पेन पेपर नहीं करेंगे, जब तक स्टेटमेंट नहीं देखेंगे, अपनी अपने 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 सिचुएशन को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, तब तक बेटर प्लान एग्जीक्यूशन हो ही नहीं सकता। प्लान तो चलो आपने बना लिया, बट एग्जीक्यूशन करने के लिए आपको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। कैश फ्लो देखो अपना, कैश फ्लो में अगर आपको मंथली एक्सपेंडिचर देखना है तो सीधे ज़्यादा से ज़्यादा काम करो आप, you know UPI payment करो, सारा पेमेंट बैंक के थ्रू करो, कार्ड के थ्रू करो, so that you can track your expenses. अगर आप डेली बेसिस पे पाँच मिनट भी नहीं दे सकते अपने आप को, because वो आपको बताएगा कि कहाँ पैसा आपका ड्रेन हो रहा है, कहाँ पे आप बचा सकते हो, कहाँ पे आप बिल्कुल नहीं बचा सकते। यहाँ पे अगर करते हो तो अपने पूरे बजट को 10 से 15% तक आप सेव कर सकते हो। तो मुझे लगता है कि ये जो मेरा आज का डिटेल था वो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you very much, bye bye, take care.